आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं Transformer. कल भी बोला था कि Transformer को पढ़ेंगे, सपना हेलो, ठीक है। Transformer की बात करेंगे, किसकी बात करेंगे? Transformer की। मैम Transformer क्या होता है? तो नाम से ही पता लग रहा है Transformer मतलब कि किसी ना किसी चीज को बदलेगा, ट्रांसफर करेगा, ठीक है कि नहीं है? बोलो भाई फटाफट से। तो देखो हम Transformer के बारे में पढ़ेंगे, जल्दी से आओ यार, शेयर करो, नाम बताओ। Madam Pooja, good noon, good noon Pooja. और बाकी लोग कहाँ हैं भाई? आ जाओ आ जाओ फटाफट से। राहुल, राहुल मान जी, good afternoon, good afternoon Rahul. और कौन है? चलो जी दोस्तों फटाफट से आइए। क्या हो गया? नहीं नहीं, हाँ सपना था पर अभी करंट बाकी है, इसलिए मैंने सोचा कि चेंज करवा देते हैं। नमस्कार डीके जी, प्रणाम मैडम, प्रणाम, बिल्कुल प्रणाम। आज अंतिम दिन करंट का, तो विदा तो देने आओगे सभी लोग? बिल्कुल आज अंतिम दिन है करंट का, बहुत दिन चल लिया, पर I think so कि सब चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। ओके नमस्कार हंसा जी, नमस्कार Hansa Shekhawat, very good afternoon. तो दोस्तों Transformer की बात करेंगे। Transformer का मतलब ही यही होता है किसी ना किसी चीज़ को मैम ये बदलेगा। अब ये बदलेगा किसमें, तो मैं आज लाइन वाइज बिल्कुल बता रही हूँ। अरे नहीं सपना सही हो तुम, ठीक है। तो चलो देखो, अगर Transformer की बात करते हैं तो मैम Transformer जो है दरअसल होता क्या है, तो हम ये कह सकते हैं कि Transformer एक ऐसी युक्ति है जो कि क्या करती है, जो कि प्रत्यावर्ती धारा के विभव को जो है परिवर्तित करने के काम आती है। तो आप क्या लिख सकते हैं Transformer के बारे में, बिल्कुल पॉइंट वाइज लिखाया जाएगा। टीना सिन्हा welcome बेटा, आप फर्स्ट हैं, फर्स्ट टाइम आई हैं शायद तक, तो welcome. कल तीन बजे से क्लास होगी क्या? कल तीन बजे क्लास होगी क्या? राहुल जी कल की क्लास की बात करें तो कल तो स्पेशल क्लासेस होंगी है ना, तो मेरी क्लास साइंस की सुबह सात बजे है, ठीक है, तो बिल्कुल मिस नहीं करने का, ठीक है, something special. Okay Vishnu ji good afternoon, Kamal Singh ji, Agarwal ji नमस्कार, आयुषी जी गुड इवनिंग। ओके तो शुरू करें। अंकुश माने की बिल गेट्स नमस्कार। चलो ठीक है, तो अभी देखते हैं हम लोग Transformer की बात करते हैं। Transformer एक ऐसी युक्ति होती है जो कि क्या करती है, प्रत्यावर्ती धारा के विभव को परिवर्तित करने के काम आती है। तो मैं लिख रही हूँ, यह लिख लो मेरे साथ, एक आज सुबह बोल रहे थे कि मैडम लिखें कैसे, तो अब लिखो भाई, बिल्कुल नोट्स की तरह ही पढ़ा रही हूँ कि यह एक ऐसी युक्ति होती है जो कि क्या करती है, प्रत्यावर्ती धारा के विभव को बदलने के काम आती है। नमस्कार, नमस्कार टीना, नमस्ते, welcome, नए हो आप। सुबह सात बजे तो अरे कल स्पेशल होता है ना केतन यार, तुम्हें तो पता है डेली तो लेते हो तुम क्लासेस, ठीक है। मैम साढ़े सात बजे आऊँगा मैं कल, ठीक। अंकुश पर सात बजे क्यों नहीं आओगे भाई? ठीक है, अब देखो मेन बढ़िया चीज क्या है Transformer की, कि ट्रांसफर Transformer जो होता है वो उच्च वोल्टता को निम्न वोल्टता में और निम्न वोल्टता को उच्च वोल्टता में भी बदल सकता है। मतलब ये दोनों काम करता है, ऐसा नहीं है कि उच्च वोल्टता को निम्न में ही बदले या फिर निम्न को ही उच्च में बदले। Transformer को बोल रही हूँ कि मैम ये प्रत्यावर्ती धारा, प्रत्यावर्ती धारा को क्या कहते हैं भाई? पर तो प्रत्यावर्ती धारा के विभव को परिवर्तित करने में काम आती है, पहली चीज तो आपको ये ध्यान रखना है। अब दूसरी चीज की बात करते हैं कि ये क्या कर सकता है मैम, ये उच्च वोल्टता को निम्न वोल्टता में भी बदल देता है। Transformer को इंग्लिश में Transformer भी बोलते हैं, ठीक है। और हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि इसको क्या कर रहा है, करंट को चेंज करने के काम आएगा। तो मैं यहाँ पे लिख सकती हूँ कि मैडम उच्च वोल्टता से निम्न वोल्टता में व निम्न वोल्टता से, क्या बोल रही हूँ, व निम्न वोल्टता से उच्च वोल्टता में बदलने के काम आता है, बदलता है। तो दोनों ही केसेस में जो है आपके ट्रांसफर का, Transformer का यूज जो है किया जाता है, ठीक है ना। चलो, अरे सपना बच्चे कल स्पेशल क्लासेस हैं यार, कैसी बातें कर रही हो, ठीक है। एसी करंट बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है, बिल्कुल सही है स्टार बॉय, बहुत बढ़िया। चलो देखो, तो ये तो हम किसकी बात कर रहे हैं भाई, Transformer की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब Transformer को बनाने के अंदर किसका यूज किया जाता है, तो आप लिख सकते हो मैडम नर्म लोहे का यूज किया जाता है, नर्म लोहे का जो है क्या किया जाता है भाई, यूज किया जाता है। Transformer को बनाने में मैम किसका यूज किया जाता है, नर्म लोहे का जो है यूज किया जाता है। वेरी गुड स्टार बॉय। अब देखो, अब क्या बात कर रहे हैं यहाँ पे, अगर उच्च वोल्टता से निम्न वोल्टता की बात कर रहे हैं, निम्न वोल्टता की बात करें तो स्टेप डाउन, और निम्न वोल्टता से उच्च वोल्टता में जा रहा है, अगर निम्न से उच्च वोल्टता में जाता है तो इसको स्टेप अप यूनिट अप डिवाइस बोल रहे हैं, ठीक है। और अगर ये निम्न वोल्टता में जा रहा है तो हम इसे क्या बोल सकते हैं, स्टेप डाउन, ठीक है। तो इनको दो नाम से जाना जाता है, स्टेप अप और स्टेप डाउन, बिल्कुल सही बात है। Transformer दो टाइप के Transformer होते हैं आपके, ये आपको ध्यान रखना है। अभी बात करते हैं कि यहाँ पे जो है, यहाँ पे एक चीज और ध्यान रखनी है, Transformer में हमेशा कौन सा करंट जाएगा मैम, हमेशा एसी करंट की युक्ति में ही Transformer जो है अपना काम करता है। किसके लिए मैडम, एसी करंट में, ठीक है। सिर्फ आयरन, सॉफ्ट आयरन को ही जो है, हाँ बिल्कुल अंकित, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, सॉफ्ट आयरन का ही यूज किया जाता है, नर्म लोहे का ही Transformer में यूज किया जाता है। अब बात कर रहे हैं कि Transformer के मैम यूज क्या क्या है, कहाँ कहाँ पे हम लोग जो है Transformer को देखते हैं, ठीक है। तो आप ये कह सकते हो कि अगर कोई सर्किट है, ठीक है, तो अगर हम बोले कि एक ही सर्किट को, या फिर मैं बोल सकती हूँ कि Transformer का जो यूज है वो एक ही परिपथ को एक दूसरे से, एक परिपथ को एक दूसरे से अलग करने में, ठीक है, एक परिपथ को दूसरे परिपथ से अलग करने में यूज किया जाता है। तो Transformer के अगर मैं यूजेस की बात करती हूँ, किसकी बात कर रही हूँ, Transformer के अगर मैं यूज की बात करती हूँ, तो आप कह सकते हो कि मैम Transformer का जो यूज है वो कहाँ पे किया जाता है, वो एक परिपथ को दूसरे परिपथ से, एक परिपथ सर्किट को, ठीक है, एक परिपथ को दूसरे परिपथ से अलग करने में Transformer का यूज किया जाता है। दूसरे परिपथ।
से, सर्किट से अलग करने में, ठीक है, अलग करना हो परिपथ को, अलग करने में इसका यूज किया जाता है, करने में। और Transformer हमेशा किस पे काम करता है मैडम? एसी पे काम करता है, प्रत्यावर्ती धारा पे काम करता है। पुष्पेंद्र जी नमस्कार, आई थिंक सो आप लेट हैं। अंकुश क्या हो गया? एम जी लेट आई है, आई है कि आए हैं? पुष्पेंद्र जी ओके, नमस्कार नमस्कार, ठीक है। अब एक और बात करते हैं कि वोल्टता की बात करें अगर, तो वोल्टता की लेवल को घटाने और बढ़ाने में भी इसका यूज किया जाता है। तो आप बोल सकते हो अभी अभी पढ़ाया था, तो वोल्टता को घटाने व बढ़ाने में भी इसका यूज किया जाता है, घटाने व बढ़ाने में, ठीक है, ठीक है। तो आपको अभी अभी बताया स्टेप अप और स्टेप डाउन Transformer का जो है इसके अंदर यूज किया जाता है। इसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं कि मैडम स्टेप अप Transformer का यूज जो है वो पावर टर्मिशन है ना, किसके लिए किया जाता है? पा, पा, पावर ट्रांसमिशन के लिए इसका यूज किया जाता है, ठीक है। पीडीएफ से नहीं पढ़ा सकते जिसमें इंग्लिश में लिखा, अच्छा ऐसा करें शिवम पीडीएफ से पढ़ाएं, चलो बता दो फटाफट से। चलो तो देखो अगर आपसे पूछा जाए, अगर आपसे पूछा जाए, क्या पूछा जाए मैम, अगर आपसे पूछा जाए कि स्टेप अप, ठीक है, मैं किसकी बात करूं, स्टेप अप की बात करूं मैडम, स्टेप अप कौन सा होगा जो कि क्या करेगा, निम्न वोल्टता को उच्च वोल्टता में कन्वर्ट करेगा। तो स्टेप अप Transformer जो है वो किसके लिए यूज में किया जाता है, टर्मिशन के लिए किया जाता है, पावर है ना, हम किसकी बात कर सकते हैं यहाँ पे, पा, पावर ट्रांसमिशन के लिए इसका यूज किया जाता है। तो आपको ध्यान रखना है किसके लिए, पावर ट्रांसमिशन के लिए इसका यूज किया जाएगा। स्टेप अप जो है आपका क्या रहेगा, Transformer रहेगा, ठीक है। ओके, वोल्टेज को अप और डाउन करने में, हाँ बिल्कुल सिन्हा जी, आ, सिंह सिहांग, ओके। चलो अब इसके अंदर बात करते हैं कि हमारे नॉर्मल रूटीन में भी Transformer कहाँ कहाँ पे काम आते हैं। रेडियो देखा है आपने, रेडियो, इसके अलावा आपके टेलीफोन देखा होगा, तो रेडियो हो गया, टेलीफोन हो गया, इन सब में किसका यूज़ किया जाता है, रेडियो हो गया आपका, रेडियो एफएम रेडियो, ठीक है, टेलीफोन। अब टेलीफोन तो पहले के ज़माने में चलते थे, तो रेडियो टेलीफोन में भी किसका यूज़ किया जाता था मैडम, Transformer का यूज़ किया जाता था। और कहाँ कहाँ पे जो है वो Transformer का यूज़ किया जाता है ये भी ध्यान रखिए, ठीक है। तो आप एक बात करें, अगर आपने देखा हो तो कारखानों के अंदर आपके जो भी, जो भी फैक्ट्रीज वगैरह होती हैं, ठीक है, तो उनके अंदर जो वेल्डिंग वगैरह होती है उनके अंदर भी Transformer का ही यूज़ किया जाता है, ठीक है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो इनके अंदर भी किसका यूज़ किया जाएगा, नमस्कार अक्की जी, ओके। अब इसके बाद में बात करते हैं कि और कहाँ कहाँ पे मैडम इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो टीवी, आपकी जो टीवी होती है, नॉर्मल टीवी, टेलीविजन, ठीक है, तो टीवी के अंदर भी जो है, टीवी में भी जो है वो किसका यूज़ किया जाता है भाई, Transformer का ही यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज बात करते हैं कि मैम Transformer के लिए क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं। तो एक चीज़ आपसे पूछी जाती है, एक चीज़ Question पूछा गया था, मैं आपको बता देती हूँ कि जो आपका आदर्श Transformer होता है, किसकी मैं बात कर रही हूँ, मैं बात कर रही हूँ आपके आदर्श Transformer की। किसकी बात कर रही हूँ, Transformer की। तो आपका जो आदर्श Transformer होता है उसकी दक्षता आपसे पूछ ली जाती है, आदर्श Transformer की दक्षता कितने परसेंट होगी, बताओ भाई फटाफट से बता दो, answar करो फटाफट से। मोबाइल चार्जर में भी, चलो ठीक है, बहुत बढ़िया है। जाट सरकार को नहीं पता है पर कोई बात नहीं जाट, ठीक है जी। हाँ जी बताइए फटाफट से, आदर्श Transformer की पावर ट्रांसमिशन में यूज किया जाता है सपना, पावर ट्रांसमीटर ट्रांसमिशन में, ठीक है, ओके। और स्टेप डाउन का यूज भी सुन लो, स्टेप अगर स्टेप अप की बात कर रहे हो तो स्टेप अप का यूज तो जो है वो किसके लिए, पावर ट्रांसमिशन के लिए यूज किया जाता है। और अगर स्टेप डाउन की बात करूँ तो जो आपकी पावर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए यूज किया जाता है, ये भी लिख लेना, पावर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। कहाँ लिखूं, यहाँ लिख देती हूँ, स्टेप डाउन Transformer, तो मैं बोलूंगी पावर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। पावर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए तो किसका यूज किया जाएगा, स्टेप डाउन का। भाई निम्न वोल्टता की बात करना, उच्च वोल्टता से निम्न वोल्टता में ला रहे हो अगर, अब जहां से आई थी भाई, अगर सपोज करो जयपुर की बात कर रहे हो तो हीरापुरा पावर हाउस से सपोज करो आपको बिजली मिल रही है, तो उच्च वोल्टता से आप निम्न वोल्टता में आपके घरों तक लेकर आओगे, तो मतलब आप किसका यूज कर रहे हो, स्टेप डाउन Transformer का यूज कर रहे हो, ठीक है। आप पावर डिस्ट्रीब्यूशन करना है आपको। अगर आप क्या कह रहे हो, अगर मैं बात करती हूँ पावर ट्रांसमिशन की, तो पावर ट्रांसमिशन में आप किसका यूज करते हो, स्टेप अप का यूज करते हो। समझ में आ गया। आदर्श ट्रांसमीटर अनंत पारगम्यता होती है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। इसका मतलब 90 टू 99 नहीं बच्चे, आदर्श का मतलब होता है एक, हम कह सकते हैं कि एक ऐसा Transformer जो कि हर टाइप से पूरी तरह से अच्छा हो, है ना, मतलब वो उसमें कार्य जो है, उसमें जो वर्क है, उसमें कोई भी चीज का हार्म नहीं हो रहा है, मतलब इसकी दक्षता आप बोलोगे मैडम हंड्रेड परसेंट। ये ध्यान रखना, कोई भी आदर्श चीज होती है इसका मतलब यही है कि उसकी दक्षता मैडम कितनी है, सौ प्रतिशत उसकी दक्षता होती है। किसकी बात कर रही हूँ, Transformer की बात कर रही हूँ। और एक आदर्श Transformer की दक्षता कितनी हो जाएगी मैडम, सौ प्रतिशत होगी। सपना नब्बे से नब्बे से जो है नाइन्टी परसेंट नहीं होगी। बोलो भाई फटाफट से, समझ में आया कि नहीं आया, बता दो भाई फटाफट से, समझ में आ गया तो मैं आगे बढ़ूंगी भाई। अच्छा, एक और आपसे कुछ Question पूछे जाते हैं, उस Question के बारे में बात कर लेती हूँ। यहाँ पे माइक्रोफोन की बात कर रही हूँ मैं, किसकी बात कर रही हूँ, ओके, अभी मैं बात कर रही हूँ किसकी, माइक्रोफोन की। तो माइक्रोफोन के बारे में क्या Question पूछा गया था, जो पुराने लोग होंगे शायद जो जुड़े हुए हैं मुझसे, उन्होंने ये क्वेश्चंस के answar देखे भी होंगे, ठीक है। आयुषी को समझ में आ गया। आगे देखो, यहाँ पे पूछा जा रहा है माइक्रोफोन के बारे में। तो माइक्रोफोन जो है कौन सी ऊर्जा को किस में बदलता है, पहले तो ये ध्यान रखना है, इस ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलेगा। तो ए और बी का नाम बताना है मैडम कि ए, ए ऊर्जा तो कौन सी है और बी ऊर्जा कौन सी है, मतलब माइक्रोफोन जो है वो कौन सी ऊर्जा को किसमें बदलता है, बताओ भाई फटाफट से। माइक्रोफोन मैम किस ऊर्जा को किसमें बदलता है, तो आपको क्या ध्यान रखना है, माइक्रोफोन की बात कर रहे हैं, माइक्रोफोन जो है ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, ये आपको सबसे पहले ध्यान रखना है। तो माइक्रोफोन क्या करता है भाई, माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा को, अभी नहीं लग रही है पर लगेंगी मोहित जी, बहुत जल्द लगेंगी, ठीक है। चलो अब बात करते हैं कि आपके लाउड स्पीकर वगैरह तो देखे ही होंगे ना आप लोगों ने। तो माइक्रोफोन जो ध्वनि ऊर्जा को किसमें बदलता है भाई, विद्युत ऊर्जा में बदलता है। किसमें बदल रहा है मैडम, ध्वनि ऊर्जा को किसमें बदल देगा भाई, विद्युत ऊर्जा में बदल देगा। पहली चीज तो आपकी ये हो गई, किसमें बदल देगा, ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में आपका माइक्रोफोन बदलता है। मैं भी आ गई हूँ, कौन आ गई है, सचिन आ गई है, सचिन क्या नाम है तुम्हारा, संजू आ गई है, ठीक है। साउंड टू इलेक्ट्रिक एनर्जी बहुत बढ़िया, स्टार बॉय, ठीक। चलो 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 हाँ जी हाँ जी हाँ जी। आगे देखो, अब बात कर रहे हैं कि तारों से क्या होता है, माइक्रोफोन से जो धारा उत्पन्न हो रही है, ठीक है, वो लाउड स्पीकर तक पहुँचती है और फिर जो लाउड स्पीकर होते हैं वो उस विद्युत ऊर्जा को वापस से किसमें बदलते हैं, ध्वनि ऊर्जा में। सपोज करो कि माइक्रोफोन की अगर मैं बात करूँ तो तारों के अंदर कौन सी एनर्जी होती है मैडम, विद्युत ऊर्जा होती है, ठीक है, बताओ भाई होती है कि नहीं होती है। तो यहाँ पे बात कर रहे हैं अगर तारों से, माइक्रोफोन से जो है वो जो धारा आ रही है, ठीक है ना, वो कहाँ तक पहुंचाई जाती है भाई, लाउड स्पीकर तक पहुंचाई जाती है। तो तारों से पहुंचाई जा रही है माइक, तो यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ कि ये धारा जो है वो कहाँ तक पहुंचाई जा रही है, लाउड स्पीकर तक, लाउड स्पीकरों तक पहुंचाई जा रही है। और लाउड स्पीकर के अंदर ये किस किस रूप में गई है भैया, ये किस रूप में गई है, ये विद्युत ऊर्जा में गई है, विद्युत ऊर्जा के रूप में गई है। अब लाउड स्पीकर उसको किसमें बदलेंगे, अब लाउड स्पीकर उसको किसमें बदलेंगे मैडम, विद्युत ऊर्जा से किसमें बदलेंगे, सुन लो भाई मैडम किसमें बदलेंगे, विद्युत ऊर्जा से, क्योंकि मिली क्या थी, विद्युत ऊर्जा, और विद्युत ऊर्जा से अब ये किसमें बदल देंगे, उसको ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित कर देते हैं। तो माइक्रोफोन का कॉन्सेप्ट जो है बिल्कुल आपको ध्यान रखना है। लाउड स्पीकर अपोजिट साइड, हाँ बिल्कुल बिल्कुल एक दूसरे के बिल्कुल अपोजिट होता है, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये Question भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये Question ही पूछा जाता है, ठीक है। फिर आपसे पूछा जाता है कि माइक्रोफोन जो होता है, सुनना भाई, माइक्रोफोन जो होता है वो किस सिद्धांत पर काम करता है, माइक्रोफोन किस सिद्धांत पे काम करता है, किस थियोरी पे काम करता है, ये भी आपसे Question पूछा जाता है। तो किस सिद्धांत पे काम करता है, answar बताओ फटाफट से मैडम। अभी देखो, अभी देखो यहाँ पे माइक्रोफोन आपने देखा होगा लाउड स्पीकर वगैरह के अंदर किसका यूज किया जाता है। अरे आदित्य सर थोड़े से बीमार हैं अविनाश जी, इसलिए शायद अभी उनकी क्लास नहीं हुई है। नमस्कार नमस्कार सोनिया जी, विद्युत से ध्वनि, ठीक है ठीक है ठीक है, ओके, ध्वनि से विद्युत, आयुषी, ठीक। चलो अब बताओ फटाफट से माइक्रो, जो माइक्रोफोन होते हैं वो मैम किस सिद्धांत पर काम करते हैं। तो माइक्रोफोन जो है वो किस सिद्धांत पे काम करेंगे मैडम, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे काम करते हैं। किस सिद्धांत पे मैं बात कर रही हूँ, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे, मतलब कि विद्युत का ही तो यूज कर रहे हैं ना। तो यहाँ पे बात की जा रही है माइक्रोफोन जो है वो विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करते हैं, ठीक है। ये आपको पहली चीज आपको ध्यान रखना है, विद्युत से ध्वनि में, ठीक है। चलो अब आगे देखो, अब ये माइक्रोफोन जो है मैडम होते कितने प्रकार के हैं, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है माइक्रोफोन की अगर बात करें तो क्रिस्टलीय माइक्रोफोन होते हैं, कार्बन माइक्रोफोन होते हैं, ठीक है, या फिर आपकी मैं क्या बोल सकती हूँ, ये फिर कुंडली जो माइक्रोस्कोप होते हैं, ठीक है, वो रिंग माइक्रोस्कोप होते हैं। तो माइक्रोस्कोप बहुत सारे प्रकार के होते हैं। एक्चुअली इनका सिद्धांत जो है लाउड स्पीकर से बिल्कुल उल्टा है। लाउड स्पीकर क्या करता है, इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक एनर्जी को आपके किसमें, आपके साउंड एनर्जी में चेंज कर देता है, जबकि आपका जो माइक्रोफोन होता है इसका जस्ट अपोजिट काम करेगा, मतलब आपकी ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करेगा तारों के माध्यम से। फिर ये विद्युत जो है वो कहाँ पे जाएगी, लाउड स्पीकर में जाएगी, और ये लाउड स्पीकर क्या करते हैं, इस विद्युत ऊर्जा को किसमें बदल देते हैं मैडम, इस विद्युत ऊर्जा को किसमें बदल देते हैं, ध्वनि ऊर्जा में बदल देते हैं। और माइक्रोफोन ये जो काम कर रहे हैं वो किस सिद्धांत पे काम कर रहे हैं मैडम, चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे काम कर रहे हैं। तो तीन जो है क्या बोल रहे हैं भाई, तीन जो है, तीन यहाँ पे आपके पास में क्या आ गए, तीन Question आपके माइक्रोफोन से पूछे जाते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। कितने Question पूछे जाते हैं मैडम? तीन Question पूछे जाते हैं। सचिन, सचिन क्या नाम है तुम्हारा? Sachin ji good evening, good evening भाई, गुड इवनिंग। नरेश ओला जी गुड आफ्टरनून। चलो अभी बात करते हैं मैडम और क्या क्या होता है। तो देखो एक और चीज आपको ध्यान रखनी है, और वो नेक्स्ट चीज क्या है, अगर आप माइक्रोफोन की ही बात करते हैं, किसकी, माइक्रोफोन की बात करते हैं, तो माइक्रोफोन के अंदर जो है ध्वनि प्रवर्धन बनाने के लिए आप किसका यूज करते हो, चाक कुंडली माइक्रोफोन का यूज करते हो, ठीक है। अगर ध्वनि को चेंज करने के लिए जो ध्वनि प्रवर्धक बनाते हो उसके लिए आप चाक कुंडली माइक्रोफोन का यूज करते हो। ये भी एक छोटा सा Question ध्यान रख लेना। किसकी बात कर रहे हैं कि ध्वनि, है ना, ध्वनि प्रवर्धक बोलते हैं उसको, ठीक है, प्रवर्धक। तो ध्वनि प्रवर्धक बनाने के लिए, ध्वनि प्रवर्धक बनाने के लिए, बनाने के लिए चाक कुंडली माइक्रोफोन का यूज किया जाता है। किसका यूज किया जाता है बच्चे? चाक कुंडली माइक्रोफोन का यूज किया जाता है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। मैंने बोला माइक्रोफोन बहुत सारे टाइप के होते हैं, आपके कार्बन माइक्रोफोन भी होते हैं, आपके चाक कुंडली माइक्रोफोन होते हैं, है ना, आपके और क्रिस्टलीय माइक्रोफोन होते हैं। तो ये चीजें ध्यान रखनी है। Ravi ji good afternoon, good afternoon. चलो अब नेक्स्ट चीज की बात कर रहे हैं भाई, माइक्रोफोन की बात कर लिए हैं तो इसमें ही अगला नाम आ जाता है मैडम लाउड स्पीकर का। किसका नाम आ जाता है? स्टार बॉय, क्या बात हो गई, चलो ठीक है। अब देखो अगर नेक्स्ट अगली चीज की बात करते हैं तो लाउड, लाउड स्पीकर। अब लाउड स्पीकर किस सिद्धांत पे काम करेगा, ये सब चीजें भी आपसे पूछी जाती हैं एग्जाम में, तो इन सब चीजों के बारे में भी ध्यान रखेंगे। टीना क्या हो गया बताओ भाई फटाफट से। चलो तो देखो लाउड स्पीकर की अगर बात करते हैं तो लाउड स्पीकर जो है वो किस सिद्धांत पे काम करेगा? मैम मैं भी आ गई हूँ, पूजा यादव, ठीक है, बहुत बढ़िया है। एक छोटी सी कॉयल को स्थापित चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है, very good, very good Pushpendra ji, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो चलो अभी यहाँ पे लाउड स्पीकर की बात करते हैं तो माइक्रोफोन ने जो विद्युत तरंगे दी थी, है ना, लाउड स्पीकर किस सिद्धांत पे काम करता है, तो मैं यहाँ पे लिखूंगी कि माइक्रोफोन ने जो विद्युत तरंगे दी, सुन लो भाई, माइक्रोफोन ने, माइक्रोफोन से या फिर है ना जो विद्युत तरंगे आई, किसकी बात कर रही हूँ, जो विद्युत ऊर्जा आई उसको वो किसमें कन्वर्ट कर देता है, उसको वो ध्वनि ऊर्जा में कन्वर्ट कर देता है। किसमें कन्वर्ट कर देता है मैडम? ध्वनि ऊर्जा में। इतनी चीज तो आपको समझ में आई गई होगी। किसकी बात कर रही हूँ? डीके जी चाय पी रहे हो, ठीक है, कोई बात नहीं। मैडम जी, सूरज जी, चलो चलो चलो, तो विद्युत को किसमें बदल रहे हैं? विद्युत को जो है ध्वनि ऊर्जा में बदलने का काम कौन कर रहे हैं? आपके लाउड स्पीकर कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक चीज ध्यान रखना है कि इसका जो डायफ्राम होता है उसका आकार जो है वो क्या होता है भाई, बहुत ही बड़ा होता है। और ये जो है एक ऐसी कुंडली है, ये बिल्कुल सही बोल रहे थे अभी पुष्पेंद्र जी, क्या बोल रहे थे कि ये एक कुंडली है जिसको जो है शक्तिशाली चुंबकों के क्या क्या रखा जाता है, बीच में रखा जाता है। और एक धातु जो है वो किससे जुड़ी होती है भाई, हम क्या बात करें, एक धातु के बैलेंस से जो है वो जुड़ी होती है कुंडली, और इसी को ही हम लोग क्या कहते हैं, डायफ्राम कहते हैं। सुन लो भाई, आपके जो लाउड स्पीकर होते हैं उसमें जो है होता क्या है दरअसल, तो आपके लाउड स्पीकर के अंदर जो है एक चीज हमेशा ध्यान रखना कि एक कुंडली होती है, ठीक है। अब मैं बोल सकती हूँ एक कुंडली, एक रिंग होती है, कुंडली है जो कि, जो कि शक्तिशाली चुंबकों के बीच में रखी गई है, जो कि शक्तिशाली चुंबकों के बीच में रखी गई है, शक्तिशाली चुंबकों के बीच में रखी गई हैं और शक्तिशाली चुंबकों के बीच में रखी गई हैं। आगे मैं बोलूंगी कि एक ऐसी कुंडली जो कि क्या कह रहा है भाई, शक्तिशाली चुंबकों के पीडीएफ देखो भाई, देखेंगे, देखे कैसे पढ़ाएंगे वो तो सपना, ठीक है। तो क्या बोल रहे हैं, और एक धातु है वहां पे, ठीक है, और वो जो ये जो कुंडली है वो क्या कह रहे हैं कि एक धातु बैलेंस से जुड़ी हुई है। धातु किससे, बैलेंस से जुड़ी हुई है, मतलब सिलेंड्रिकल जो है बैलेंस से जुड़ी हुई है, और इसी को ही जो है हम लोग क्या कहते हैं, जुड़ी होती हैं, और इसी को ही हम लोग क्या कहते हैं भाई, डायफ्राम कहते हैं। क्या कहते हैं, डायफ्राम कहते हैं। तो आप ये कह सकते हो कि लाउड स्पीकर का जो डायफ्राम होता है, मैम लाउड स्पीकर का जो डायफ्राम होता है, हाँ बिल्कुल कंपन होता है। सीना को क्या हो गया था टीना, चलो अब देखो यहाँ पे अगर बात करें लाउड स्पीकर का जो डायग्राम, जो डायफ्राम होता है वो क्या होता है, काफी बड़ा होता है, ठीक है। आप लोगों ने देखा हुआ भी होगा लाउड स्पीकर देखा है तो उसमें डायफ्राम भी आपको दिखाई देता है, एक कुंडली होती है चुंबकीय क्षेत्र में रखी हुई होती है, ठीक है। चलो समझ में आ गया। तो यहाँ पे बात करें और कंपन से जो है बड़े आयाम के कंपन उत्पन्न होते हैं, जिससे तीव्र गति, यहाँ पे जो है कंपन होते हैं बहुत बड़े बड़े आयाम के होते हैं। अब बड़े आयाम का मतलब क्या हो गया, जिसके अंदर एक श्रृंग और गर्त का आकार भी बहुत ज्यादा बड़ा हो, इसको क्या कह रहे हैं, श्रृंग और गर्त का आकार जो है वो क्या हो, बड़ा हो, मतलब इसकी लैम्डा भी ज्यादा होगी, ठीक है। तो यहाँ पे बात की जाएगी कि इसका आयाम जो है अगर ज़्यादा होता है, जिसका आयाम ज़्यादा हो उसका जो कंपन है वो भी ध्वनि जो है वो तीव्र घनी या ध्वनि या फिर ध्वनि जो है वो कैसे होगी, तीव्र ध्वनि होगी, ठीक है, मतलब बहुत तेज साउंड आएगा। तो आपको समझ में आया यहाँ पे क्या हो रहा है। चलो ओके, समझ में आ गया कि नहीं आ गया। तो यहाँ पे हम किसकी बात करें, लाउड स्पीकर की बात कर रहे हैं। अच्छा, लाउड स्पीकर के अलावा अगर बात की जाए तो एक और संयंत्र के बारे में Question पूछा जाता है जिसको विद्युत शक्ति संयंत्र के नाम से जानते हैं। मैं सब चीजें रिवाइज करवाऊंगी जो लोग लेट आ रहे हैं, ठीक है। तो वहां पे समझो नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो उसको इलेक्ट्रिक पावर प्लांट या फिर विद्युत शक्ति संयंत्र कहा जाता है। किसकी मैं बात कर रही हूँ, इलेक्ट्रिक पावर प्लांट या फिर विद्युत शक्ति संयंत्र की बात कर रही हूँ। अब मैडम विद्युत शक्ति संयंत्र जो है वो क्या होता है, इलेक्ट्रिक पावर प्लांट जो है उसके बारे में बात करें तो मैम ये होता क्या है। तो देखो एक मैं बात करूंगी कि बहुत बड़े बड़े जो है विद्युत प्लांट जो है लगे हुए होते हैं, ठीक है ना, लगाए जाते हैं, आपको पता है। इनके आकार भी बड़े होते हैं, इनके पास में बहुत बड़ी क्षमता के क्या होते हैं, डायनेमो होते हैं, ठीक है। और इनको जो है क्या होता है, बड़े बड़े जो है पंखे या फिर मैं कह सकती हूँ टरबाइन से जो है वो घुमाया जाता है। आप लोगों ने देखे होंगे पवन चक्कियां जिसको बोला जाता है। तो क्या होता है, मैं ना बोलूं क्या नहीं बोलूं भाई, ठीक है, सूरज क्या हो गया, ठीक है। तो देखो यहाँ पे किसकी बात करें, अगर यहाँ पे बात करें इलेक्ट्रिक पावर प्लांट की, तो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट में क्या होता है, बहुत बड़े बड़े डायनामो लगे होते हैं, डायना सॉरी बड़े बड़े जो क्या है, क्या लगे हुए हैं यहाँ पे, डायफ्राम लगे होते हैं, ठीक है। और डायफ्राम के साथ, डायफ्राम डायनेमो लगे होते हैं और डायनेमो जो है क्या करते हैं, लगातार चक्कर लगा रहे होते हैं, वही घूमेंगे। बड़े बड़े पंखे होते हैं जिसके कारण जो है आपको पता ही है कि उसके घूमने से, डायनेमो के घूमने से जो है करंट बनेगा, ठीक है। तो इस तरीके से जो है टरबाइन जो है यहाँ पे होते हैं और टरबाइन के साथ में इनको घुमाया जाता है, ठीक है। तो विद्युत शक्ति संयंत्र में एक ही चीज पूछी जाती है कि भाई यहाँ पे भी जो है डायनेमो का यूज किया जाएगा, ठीक है। डायनेमो मैंने कल पढ़ा दिया था, पढ़ा दिया था ना कल डायनेमो, तो ठीक है, डायनेमो का यूज किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। हेलो हेलो लालू यादव जी नमस्कार, ठीक है, ओके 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 ओके, समझ में आ गया। अब देखो नेक्स्ट चीज की बात कर रहे हैं यहाँ पे, नेक्स्ट चीज की बात करते हैं ताप विद्युत शक्ति संयंत्र क्या होता है, इसके बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। चलो किसकी बात करें नेक्स्ट, अगर बात करते हो एक और चीज है जिसको बोला जाता है ताप शक्ति संयंत्र, ठीक है। किसकी बात कर रहे हैं, ताप शक्ति संयंत्र की बात कर रहे हैं, संयंत्र की बात कर रहे हैं, ठीक है। और ताप शक्ति संयंत्र की अगर बात की जाए तो ताप शक्ति संयंत्र जो है वो क्या होता है, इसको भी समझ लो भाई, ठीक है। तो देखो ताप विद्युत शक्ति संयंत्र में क्या होता है, टरबाइन जो घूम रहे होते हैं, है ना, उसके लिए क्या लगाई जाती है, जब टरबाइन घूम रहे होते हैं तो जो है कोयल कोयल जलाते हैं और उससे जो है क्या करते हैं, इन चैम्बरों में पानी मतलब भाप से जो है क्या कराया जाता है, ताप शक्ति संयंत्र। कुल मिला के बात ऐसी है कि जब जो है आपके क्या बनाए जाते हैं, जब आपकी इलेक्ट्रिसिटी करंट बनाया जा रहा है तो अब उन टरबाइनों को हवा के माध्यम से नहीं, पानी उबाल कर और गर्म करके और भाप की सहायता से जो है क्या किया जाता है, गर्म किया जाता है, जिसको क्या होता है, जिसको क्या कहा जाता है, जिसको ताप शक्ति संयंत्र जो है वो कहा जाता है। छोटी छोटी चीजें हैं जिनके बारे में पढ़ना जरूरी है तो मैं ले आई हूँ, ठीक है। चलो अब इसके बाद में नेक्स्ट चीज की बात करते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं विद्युत मोटर की। किसकी बात करते हैं, विद्युत मोटर के ऊपर भी तुम्हारे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। किसकी बात कर रहे हैं, विद्युत मोटर, ठीक है। किसकी बात की जा रही है भाई, इलेक्ट्रिक मोटर की बात की जा रही है। अब विद्युत मोटर जो है वो क्या काम करती है और किस तरीके से होती है। अनिल अनिल अलोरिया जी राम राम, बिल्कुल नमस्कार, ठीक है, ओके ओके। अब देखो नेक्स्ट चीज की बात करते हैं, नेक्स्ट क्या पूछा जा रहा है, भाप से चलाया जाता है, बिल्कुल सही बात है पुष्पेंद्र जी, बहुत बढ़िया, बिल्कुल ठीक है। अब बात करें अगर विद्युत मोटर की, तो देखो विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव के कारण ही जो है, जो विद्युत क्षेत्र में जो धारावाही जो चालक बनता है, ठीक है ना, उस पर बल लगता है, ठीक है। तो इस तरीके से हम बात कर सकते हैं। यहाँ पे किसकी बात करें, विद्युत मोटर की, तो पहले तो ये बता दो मुझे कि विद्युत मोटर जो है वो किस सिद्धांत पे काम करती है, फटाफट से बताओ किस सिद्धांत पे विद्युत मोटर जो है वो काम करती है, फटाफट से बताइए। मैडम स्लो पढ़ाओ रिंकू जी, ठीक है, चलो तो अभी बता दो, अगर विद्युत मोटर की बात कर रही हूं तो विद्युत मोटर जो है किस ऊर्जा को किस में बदलती है, ये तो बता ही सकते हो, किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलती है, बताओ भाई फटाफट से। वहां पे आपके किसकी बात की थी हमने, लाउड स्पीकर की बात कर ली थी, ठीक है। चलो बताओ हेलीकॉप्टर के पंखे बताओ, चलो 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 फटाफट से बताओ।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है सपना, ठीक है, चलो ठीक है। तो अभी देखो वेरी गुड सचिन जी, बहुत बढ़िया। मैडम किस सिद्धांत पे काम करती है? तो मैं कह सकती हूँ कि मैडम वो विद्युत ऊर्जा को, विद्युत ऊर्जा को कौन सी ऊर्जा में बदलती है, फटाफट से लिखिए। चलो तो यहाँ पे बात करते हैं विद्युत ऊर्जा को किसमें बदलते हैं भाई? यांत्रिक ऊर्जा में बदलते हैं। किस ऊर्जा में बदलते हैं? यांत्रिक ऊर्जा में बदलते हैं। और यांत्रिक ऊर्जा क्या है? आपकी गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का योग होता है। विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे नरेश जी बोल रहे हैं मैडम विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे काम करते हैं, बिल्कुल विद्युत प्रभाव पे ये काम करती है। तो देखो क्या बोल रहे हैं, ऐसी युक्ति है, ऐसी डिवाइस है जो कि क्या कर रही है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है। भाई तुम्हारी मोटर तुमने देखी होगी, मोटर में भी छोटे छोटे पंखे लगे होते हैं। अब मोटर को जैसे ही आप करंट दोगे तो मोटर क्या करती है, लगातार लगातार जो है अपने पंखे जो है घुमा रही होती है, मतलब कि वो आपकी विद्युत ऊर्जा से किसमें बदल रही होती है, आपकी यांत्रिक ऊर्जा में बदल रही होती है। ठीक है। अच्छा, विद्युत मोटर के बारे में बताया किसने था, किस साइंटिस्ट ने विद्युत मोटर के बारे में बताया था? साइंटिस्ट कौन थे, वैज्ञानिक कौन थे, नाम बताओ भाई फटाफट से। विद्युत मोटर जो है, पहली चीज तो आपको समझ में आ गई कि विद्युत ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है, पर यहाँ पे वैज्ञानिक की बात कर रही हूँ, वैज्ञानिक का नाम बता दो, कौन से साइंटिस्ट थे, बताओ भाई फटाफट से। हाँ जी दिनेश जी, प्रिया, क्या हुआ? चलो बताओ भाई फटाफट से, क्या हो जाएगा यहाँ पे, किसकी बात की जा रही है? यहाँ पे बात की जा रही है विद्युत मोटर की। और विद्युत मोटर जो क्या, जो साइंटिस्ट है वो साइंटिस्ट कौन है, बताओ भाई फटाफट से, कौन से साइंटिस्ट है विद्युत मोटर के? और आपको पता है एक आयताकार कुंडली होती है विद्युत मोटर, जिसके अंदर क्या होता है, एक आर्मेचर लगा होता है, है ना, और इस तरीके से वो पंखे घूमते हैं, जिसके कारण जो है क्या होता है, आपकी करंट जो है वो फ्लो होता है। बिल्कुल, तो कौन था भाई बताओ फटाफट से। देखो माइकल फैराडे। तो किस वैज्ञानिक ने इसके बारे में बताया था? तो हम किस वैज्ञानिक की बात कर रहे हैं, माइकल फैराडे की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? माइकल फैराडे की। तो माइकल फैराडे ने जो है वो किसके बारे में बताया था भैया? विद्युत मोटर के बारे में बताया था। माइकल फैराडे, बिल्कुल सही बात है। चलो जी चलो, ठीक है, इतना समझ में आ गया। बिल्कुल मैक्सवेल नहीं होगा कमलेश जी, माइकल फैराडे होगा। कौन रहेगा? माइकल फैराडे द्वारा जो है विद्युत मोटर चलाई जाती है। ठीक है, अब विद्युत मोटर कहाँ कहाँ पे काम आती है तो आपको पता है आपके आ, आपके पंखों के अंदर हो जाएगी, ठीक है ना, या फिर आपके विद्युत मोटर तो बहुत सारी चीज़ों में काम आती है, कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक है, चलो अब कुछ एम्पियर की धाराएं आपसे पूछी जाती है कि पंखे में कितने एम्पियर की होती है विद्युत धारा, ठीक है, या फिर आपके जो है आ, मैं बात करूँ यहाँ पे घरों के अंदर कितने एम्पियर, पहले तो ये बता दो घरों में कितने एम्पियर की धारा जाती है, घरों में फटाफट से देखो कितने एम्पियर की धारा जाती है, कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कितने एम्पियर की धारा जाती है बताओ भाई, घरों में कितने एम्पियर की धारा जाती है फटाफट से बता दो, जल्दी बताओ, घरों में कितने एम्पियर की धारा जाती है भाई बताओ।
answar करो। घरों में कितने एम्पियर की धारा जाती है तो आपको पता होगा, मैंने पढ़ाया हुआ भी है। घरों में जो धारा दी जाती है वो कितने एम्पियर की दी जाती है? पाँच से छः एम्पियर, बहुत बढ़िया, ठीक है। कितने एम्पियर की दी जाती है? पाँच से छः एम्पियर की धारा जो है दी जाती है। मतलब घरेलू पाइप, जो घरेलू अगर मैं बोलूँ, घरेलू जो पावर लाइन है, है ना, घरेलू पावर लाइन में कितने एम्पियर की धारा जा रही है, ये Question इस तरीके से पूछा जाता है। तो उसमें कितने भाई? पाँच एम्पियर की। पाँच एम्पियर की धारा से क्या क्या चल पाता है भाई? पंखा वंखा और ये सब चीजें आपकी इलेक्ट्रिक चीजें हैं वो सारी चल पाएंगी। कितने वोल्ट की दी जाएंगी? दो सौ बीस की। कितने की दी जाएंगी? दो सौ बीस वोल्ट की धारा दी जाती है। आवृत्ति कितनी होती है? अब दो सौ वोल्ट, दो सौ बीस वोल्ट तो पता है तुमको, पर आवृत्ति कितने आवृत्ति की धारा दी जाती है ये बताओ भाई। कितने आवृत्ति की धारा का हम लोग प्रयोग करते हैं, या फिर ये कह सकते हैं कि दो सौ बीस वोल्ट की जो आपकी धारा है वो कितनी आवृत्ति देती है, कितनी आवृत्ति की होती है, कितने हर्ट्ज की होती है भाई? आवृत्ति को आप हर्ट्ज से लेते हो। चार सौ चालीस कब से होने लग गया जितेंद्र? हाँ जी, चार सौ चालीस कब से होगा? चलो चलो फटाफट से, तो पाँच से छह एम्पियर, ये तो बात सही है, ठीक है। चलो तो कितने एम्पियर कितनी आवृत्ति की दी जाती है? पचास हर्ट्ज की। पचास हर्ट्ज आवृत्ति की जो है आपको क्या दी जाती है भैया? धारा दी जाती है। कितने आवृत्ति की? पचास हर्ट्ज आवृत्ति की आपको धारा दी जाती है, ठीक है। अब इसके बाद में पूछा जाता है कि पंद्रह एम्पियर की धारा, देखो पांच से छह एम्पियर तो हो गया, पर आपको पांच एम्पियर और पंद्रह एम्पियर दोनों की दी जा रही है। तो देखो अगर मैं बात करूं पंद्रह एम्पियर की धारा अगर आपको मिल रही है तो पंद्रह एम्पियर की धारा से जो है आप क्या-क्या चलाते हो? तो देखो अगर पांच एम्पियर की धारा की बात करो तो आप पंखा बल्ब वगैरह चलाते हो, और पंद्रह एम्पियर की धारा का प्रयोग जो है आप किसके लिए करते हो? आपने पता पावर प्लग, पावर प्लग सबके घरों में होगा, ठीक है। तो पावर प्लग से क्या चलता है? एसी चलता है, ठीक है। पावर प्लग से क्या चलता है? गीजर चलता है, ठीक है। पावर प्लग से क्या चलता है? एसी चलता है। पावर प्लग से जो है क्या होता है? गीजर चलता है, ठीक है। चलो इसके बाद मैं नेक्स्ट चीज की बात करती हूँ, ठीक है। और इसके अलावा और क्या क्या चलता है भाई? गीजर चल गया आपका, एसी वगैरह चल गया, हीटर हो गया। तो आप ये सब पावर प्लग में लगाते हो। क्यों लगाते हो? क्योंकि ये ज्यादा बिजली की खपत करते हैं, ठीक है। तो एसी गीजर वगैरह ये पंद्रह एम्पियर की जो है धारा पे चलते हैं, और पांच एम्पियर पे जो नॉर्मल स्विचेस होते हैं वो पांच एम्पियर की धारा पे चलते हैं। समझ में आया कि नहीं आया है? केमिस्ट्री और बायो कब से? मम्मी जो भी नाम है आपका, मुन्नी सक्सेना, ओके सॉरी। तो देखो मुन्नी जी, जो अपनी बायोलॉजी है बच्चे अभी जस्ट चार से पाँच वाली क्लास में चल रही हैं, और जो अपनी केमिस्ट्री है वो हो चुकी है, सुबह पटवार वाली क्लास में हो चुकी है वैसे तो, बट अगर आपको पढ़ना है तो मैं बहुत जल्द शाम वाली क्लास में स्टार्ट करूंगी, ठीक है। चलो अब यहाँ पे समझो, अगर बात कर रही हूँ किसकी, अब देखो मैंने क्या-क्या पढ़ाया है आज की क्लास में, पहले एक बार के लिए देख लो, क्योंकि जो लोग नए हैं उनको शायद कुछ दिक्कत परेशानी आ सकती है। चलो जी चलो, ये अटक गए हमारे कंप्यूटर जी शायद, ठीक है नहीं अटके हैं।
अरे यार। देखो भाई, हमने बात की Transformer की। मैडम Transformer हमेशा एसी करंट पे चलते हैं, एसी पे चलते हैं हमेशा। प्रत्यावर्ती धारा पे एक ऐसी युक्ति है जो प्रत्यावर्ती धारा के विभव को जो है परिवर्तित करने के काम आ रही है। ये उच्च वोल्टता से निम्न वोल्टता में जा रहा है, मतलब कि मैडम ये स्टेप डाउन डिवाइस है, स्टेप डाउन डिवाइस है मतलब स्टेप डाउन Transformer है। और अगर निम्न वोल्टता से उच्च वोल्टता की बात करें तो मैडम ये स्टेप अप डिवाइस है, ठीक है। फिर बात करते हैं नर्म लोहे की रॉड का जो है यूज किया जाता है, किसका किया जाता है? नर्म लोहे का Transformer के अंदर मैम क्या किया जाता है, यूज किया जाता है। अब अगर बात करते हैं तो एक परिपथ में से दूसरे परिपथ को अलग करने में Transformer का यूज किया जाता है, वोल्टता को बढ़ाने और घटाने में जो है Transformer का यूज किया जाता है। स्टेप अप जो होता है मैडम वो किसके लिए है भैया? उनको जो पावर ट्रांसमिशन की बात करें उसके लिए तो स्टेप अप डिवाइस यूज ली जाती है। और अगर मैं किसकी बात करूं स्टेप डाउन Transformer की, तो वो क्या होगा, पावर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए यूज में लिया जाता है, ठीक है। मनदीप जी नमस्कार, चलो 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 गुड नून। अब देखो टीवी के अंदर भी इसका यूज किया जा रहा है, रेडियो टेलीफोन आदि के अंदर भी यूज किया जा रहा है। अगर आदर्श Transformer की बात करूँ तो उसकी दक्षता 100% होती है। माइक्रोफोन एक ऐसी डिवाइस है जो कि ध्वनि ऊर्जा को किसमें बदलता है मैडम? वैद्युत ऊर्जा में बदलता है। और जो लाउड स्पीकर होते हैं वो जो है वो वैद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदल देते हैं। दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। माइक्रोफोन के बारे में बहुत Question पूछा जाता है तो बिल्कुल हल्के में मत लेना। विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे जो है ये कार्य करता है और ध्वनि प्रवर्धक बनाने के लिए जो है वो चौक कुंडली माइक्रोफोन का यूज किया जाता है। माइक्रोफोन बहुत टाइप के होते हैं, चार पांच टाइप के होते हैं, ठीक है। चलो भाई चलो, तुम्हें बच्चे मत बोलो, ये मत बोलो, फालतू की बातें करनी है। नहीं पुष्पेंद्र, हमारी उम्र जो है नब्बे के दशक के नहीं है हम लोग, तो जो है पचास तो आप कम बोल रहे हो, बहुत पुराने हैं, बहुत ही पुराने है ना, बहुत पुराने काल से, सदियों से चले आ रहे हैं हम, ठीक है। चलो लाउड स्पीकर की बात करें तो विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलने का काम करता है और ऐसी कुंडली है जो कि शक्तिशाली चुंबकों के बीच में रखी जाती है और इसको डायफ्राम कहा जाता है। और लाइट जो लाउड स्पीकर होते हैं उनका डायफ्राम का आयाम बहुत बड़ा होता है और कुल मिला के बात है कि इनका आयाम बहुत बड़ा होता है, मतलब कि इनकी ध्वनि जो है वो तीव्र होती है। इसी तरह विद्युत शक्ति की बात करते हैं, बड़े बड़े टर्मिनल आप लोगों ने देखे होंगे। ताप शक्ति संयंत्र की बात करते हैं जो भाप से चलाई जाती है, ठीक है। अब इसके बाद में देखो नेक्स्ट विद्युत मोटर की, तो विद्युत मोटर जो है वो किसके सिद्धांत पे काम कर रही है मैडम? विद्युत ऊर्जा से किसमें कन्वर्ट करी है? यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट हो रही है। आपको पता ही है बराबर फटाफट टर्मिनल चल रहे होते हैं। वैज्ञानिक जो है वो कौन से थे मैडम? माइकल फैराडे जो है इसके साइंटिस्ट थे। घरों के अंदर आपको पता है 220 वोल्ट का करंट जो है वो दिया जाता है, घरों के अंदर 220 वोल्ट का करंट दिया जाता है। रेणुका, रेणुका जी नमस्कार, मिस राठौर जी, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पे नेक्स्ट देखो घरेलू पावर जो लाइन होती है, अगर पाँच एम्पियर की है तो उससे पंखा चल जाएगा, बल्ब वगैरह चल जाएंगे, पर अगर पंद्रह एम्पियर की तो उससे एसी, गीजर, हीटर वगैरह चलते हैं। और आवृत्ति 220 वोल्ट में कितनी होती है? 50 हर्ट्ज की आवृत्ति होती है। तो ये सारी चीजें थी।
ठीक है, अनुज को अब याद आया क्या? चलो चलो, हाँ, शकुल क्या है, शुक्ल चतुर्दशी REET परीक्षा के दिन, ठीक साहब, अब क्या करें, चलो ओके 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 ओके, चलो जी चलो, तो इतना समझ में आ गया। तो गाइज ये थी आज की क्लास, फटाफट से हमने विद्युत को के टॉपिक को कंप्लीट कर लिया है। मैं फिर बता रही हूँ, अभी मिलूंगी मैं तुमसे चार बजे, चार बजे मिलने वाली हूँ। कितनी बजे? चार बजे वाली क्लास में मिलूंगी। चार बजे जो है वो हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, देखो एक क्लास है जो चार से पाँच है, उसके अंदर बायोलॉजी क्वेश्चंस चल रहे हैं और कल सुबह सात बजे क्लास है, तो बिल्कुल कोई मिस नहीं करेगा। एनसीईआरटी पढ़ाऊंगी वहाँ पे, ठीक है, एनसीईआरटी के साथ ही पढ़ाऊंगी। और ये मैं सोच रही हूँ कि ये सेल, ये जो टॉपिक है अपना सुबह वाला, इसको फटाफट से खत्म ही कर देते हैं। तो देखो चार से पाँच तो है जो अपनी बायोलॉजी की क्लास होती है, तीन से चार फिजिक्स की है, इसमें अब जो है क्वेश्चन करवाऊंगी। और इसके बाद में सुबह वाली जो क्लास है वो दस से ग्यारह होती है। तो जो लोग बोल रहे थे मैडम केमिस्ट्री स्टार्ट करवाओ, तो केमिस्ट्री वैसे तो सुबह दस वाली से ग्यारह वाली क्लास में हो चुकी है, ठीक है। चलो जी चलो, हाँ जी समझ में आ गया, ओके ओके, चलो जी चलो, ओके हाँ ठीक है, पर अभी मिल रही हूँ फटाफट से।